पालमपूर के बनूरी गाउं के शहीद मेजर सुधीर बालिय को सम्मान ना मिलने तता आगरे करने के बापजूद किसी प्रकार के कोई प्रतिमा स्थाफित ना करने पर बिफ्रे शहीद के परिजन ने पालमपूर में SDM पंकज शर्मा से गद्दिनों मुलाकात की तता इस दोरान उनके परिजन इतने भाबुक हो गए कि उन्होंने बेडल जो शहीद को उसकी बहादरूप पर मिले थे उसे SDM के पास प्रापिस कर दिया पालमपूर की बनूरी गाम के सहीद मेजर शुदीर भालिया को समान ना मिलने तता आगरे करने के बावजूद किसी परकार की कोई प्रतमस तापित ना करने पर बिफ्रे सहीद के परिजनों ने पालमपूर में SDM पंकज शर्मा से गद्दिनों मुलाकात ती तता इस दोरा उनके परिजन इतने बाबुख हो गए कि उन्होंने बे मेडल जो सहीद को उसकी बहादरी पर मिले थे उसे SDM के पास बाफिस कर दिया परिजनों का कहना है कि जहां सहीद मेजर सुधीर बालिया को 20 साल सहीद हुए हो चुके हैं काफिस में पहले उन्होंने सहीद सुधीर प्रत्यमारे कर्द्स लगने की श्य्टाइ बिस्याता ग्राइब लो प्रबीदन था कि पुHEसरी की समक्स लेक Anasto लेकिन उन्होंने हैरानी चिता आज तक प्रत्यमान लगाना तो दूर इस विश्यात पर कभी भी सहीट के परिज़नों को बिशबास में नहीं लिया गया नहीं उन्हें इस बिश्या में क्या कार्या हुआ है उसकी प्रोग्रेस बताए की उन्होंने कहा कि बैस सहीद के नाम पर किसी परकार की कोई मांग करने के लिए नहीं आये हैं मेजर सुधीर बालिया जोकी कारगिल के यूद में भी अपना शोरे दिखा चुके थे जथा उनके साथियों ने उनको बहादरी के लिए रेंबो नाम दिया था 29 अगस्त 1999 को कुपवाड़ा के जंगलों में आंतक बादियों के साथ मुटबेड में सहीद हुए थे नौ साल की आर्मी सर्विस में उन्होंने 15 मैडल प्रापत किये थे श्रिलंका में उन्हें सांती दूद के रूप में भी पुकारा जाता था पैंडांगं में 70 देश्दों के परति कि गए थे उसमें भारत की ओर से उन्होंने टॉब किया था जब से महतपून बात ये हैं कि उन्होंने बारतिये सेना में दूब आर लगा था सेना मैडल प्रापत किया था जो की बहुत कम सेंको को मिलता है जर्नल बीपी मालिक के मेजर सुधीर बालिया बतौर नेजी साही के रुप में भी उन्होंने कारे किया तथा मरनो परांथ उन्हें असोक चक्र दिया गया जर्नल बीपी मालिक उनके कारिय से इदने प्रबाबित थे कि मरनोपरांथ दो बार उनके गर में भी आ चुके थे अशोग चक्रवजेता मेजर सुदीर बालिया के परिजोन ने सहीद बेटे की परतमा स्थापित करने की मांग दोहराई है सहीद मेजर के पिता हुलियार राम बालिया और बहन आशा देवी ने सहीद मेजर सुधीर बालिया की प्रत्मा पालंपुर में स्तापित करने की है सरकार से और बहर आशा देवी ने भी सहीद मेजर शुदीर बालिय की प्रत्मा पालोपुर में स्ताफित करने की मां सरकार से की है परिजनों का कहना है कि सहीद मेजर शुदीर बालिय ने अपने नौ बर्स के कारेकल में 15 मैडल प्रापत किये थे जिसमें असोक चक्र भी शामिल था में वार वाले गाव वाले सब यह चाहते हैं कि जो बाहर से अथे हैं भो भी इसलूट करना चछ़ते हैं उनको तो वो स्थने कि यह का स्टैच्यू का कelpai है लेकिन 20 साल तक आज तक इनका कहीं स्टेच्यू नहीं बना लेकिन हमारी भी डिमांड है सरकार से कि एस्टिम साथ से कि इनका जो स्टेच्यू है वो पानपल में लगाए जाए और अशोग चक्र बजेता है ये भी और इनको भी मान समान दिया जाए हम ये चाहते हैं कि इनका स्टेच्यू इसलिए बने यहां पे जो आगली नई पीड़ी है यूवा है बो इस इन शिहिदों के इस मारक को देखके या इनका स्टेच्यू बगार को उनको परेर ना मिले आगे फोज में जाने की उनको भी देश वक्ति की भाब ना है बी यूवाएं को देखके आगे देश वक्ति और फोज में जाने के लिए उस्साहित हो इंको कितने समैन जाने की पास 15 मेडल ने को तो शोक चक्रा और उनके कही मैडलों से इनको समानित किया गया है यह हमारी डिमांड थी बहुत बड़ी पराणियन डिमांड है और आज तक कोई भी यहां आया तो उनके पास हमारी यही रुकरिशती के सुधीर का स्टेचो लगया जाए बहीं जीला कांगरा की डीसी राकेश कुमार प्रजबती ने कहा कि अशोक चक्र विजेता मेजर सुधीर बालिय की प्रतमा को स्टापित करने का मामला उनके संग्याना में कुछ दिन पहले ही आया है SDM पालंपुर को इस मामले को सरकार को प्रिशित करने की निर्देश दिये गये हैं और जो भी उचित कारवाई होगी बेक की जाएगी पालंपुर बास्वाप मंडला देक्ष संजीब सोने ने कहां कि अशुक शक्र भिजेता मेज़ सुदीर बालिय की पालंपुर में स्तापित करवाने के मुख्य मंत्री को पत्तर लिखा गया आज मानलिये मुख्य मंत्री जैराम ठाकवर जी को एक पत्तर लिखा है कि 29.08.2019 को जो उनकी 20 मी सरीदी दिवस है उस पर मानलिये मुख्य मंत्री जैराम ठाकवर जी जो है वो रत्मा की अधार सीला रखे और रुलिया राम जी की जो मांग है या उनके परिवार की मांग है ये बिल्बल जाइज है मेजर सुधीर वालिया जी आठ नो उनीसो नडीद में उनकी जो सहीद हुए थे तो हम चाहते हैं कि उनकी प्रत्मा वहाँ पर लगाई जाए उन्हें अशोप चकर मिला था और पानपर के लिए बहुत ही ये फकर की बात है कि पानपर से कागिल में तीन सहीद हुए थे